नमस्कार, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है मेरे YouTube channel technical ज्ञान में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दो नए स्मार्टफोन Realme X7 और Realme X7 Pro के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे इन दोनों स्मार्टफोन्स की कीमत, फीचर्स और स्पेसिफिकेशन के बारे में। उससे पहले अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज वीडियो को लाइक करें। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए दोस्तों, जानते हैं डिटेल में। Realme ने अपने दो नए स्मार्टफोन्स Realme X7 और Realme X7 Pro को चीन में लॉन्च कर दिया है। कंपनी ने एक वर्चुअल इवेंट के दौरान इन्हें लॉन्च किया। इन स्मार्टफोन की सबसे बड़ी खासियत के बारे में अगर हम बात करें तो इनमें 65 और सुपर फास्ट चार्जिंग सपोर्ट मिलता है। इसके अलावा फोटोग्राफी के लिए इनके रियर में क्वाड कैमरा सेटअप दिया गया है। चीन में इनकी बिक्री 11 सितंबर से शुरू होगी। हालांकि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में इनकी लॉन्चिंग कब होगी इसको लेकर अभी कंपनी ने कोई भी जानकारी नहीं दी है। तो आइए दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं इन दोनों स्मार्टफोन्स की कीमत के बारे में। Realme X7 के six G B one twenty eight G B variant की कीमत चाइनीज युआन एक हजार सात सौ निन्यानवे है। वहीं इसके eight G B one twenty eight G B variant की कीमत चाइनीज युआन दो हजार तीन सौ निन्यानवे रखी गई है। कंपनी ने इसे ब्लू, व्हाइट और ब्लू पिंक ग्रेडियंट में लॉन्च किया है। Realme X7 Pro की अगर कीमत की बात करें तो six G B one twenty eight G B variant की कीमत चाइनीज युआन दो हजार एक सौ निन्यानवे है। वहीं इसके eight G B one twenty eight G B variant की कीमत चाइनीज युआन दो हजार चार सौ निन्यानवे है, जबकि इसके eight G B two fifty six G B variant की कीमत चाइनीज युआन तीन हजार एक सौ निन्यानवे है। कंपनी ने इसे ब्लैक, व्हाइट और ब्लू पिंक कलर वेरिएंट में लॉन्च किया है। आइए दोस्तों, अब हम जानते हैं इन दोनों स्मार्टफोन्स के स्पेसिफिकेशन के बारे में। Realme X7 में 6.4 इंच का फुल एच डी प्लस डिस्प्ले दिया गया है, जो 2400 x 1080 pixel resolution के साथ आता है। इसमें एमोलेड डिस्प्ले दिया गया है जो 90.8 फीसदी स्क्रीन टू बॉडी रेशियो के साथ आता है। इसमें सुरक्षा के लिए कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास प्रोटेक्शन दिया गया है। पावर के लिए इसमें ऑक्टा कोर डायमेंसिटी 800 U S O C processor दिया गया है। यह स्मार्टफोन एंड्रॉइड 10 ऑपरेटिंग सिस्टम पर काम करता है। इसमें Realme UI का इंटरफेस दिया गया है। Realme X7 Pro में 6.55 इंच का फुल एच डी प्लस डिस्प्ले दिया गया है, जो 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट और 240 हर्ट्ज टच स्पेलिंग रेट के साथ आता है। इसमें एमोलेड डिस्प्ले दिया गया है जो 91.6 फीसदी स्क्रीन टू बॉडी रेशियो के साथ आता है। इसमें सुरक्षा के लिए इसमें पांचवी जनरेशन का कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास प्रोटेक्शन दिया गया है। पावर के लिए इसमें ऑक्टा कोर डायमेंसिटी 1000 प्लस एसओसी प्रोसेसर दिया गया है। यह स्मार्टफोन एंड्रॉइड 10 ऑपरेटिंग सिस्टम पर काम करता है। इसमें Realme UI का इंटरफेस दिया गया है। आइए दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं इन दोनों स्मार्टफोन्स के कैमरा की। Realme X7 में रियर में चार कैमरे का सेटअप दिया गया है। इसके रियर में 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर दिया गया है। इसके साथ इसमें 8 मेगापिक्सल का ultra wide angle lens, 2 megapixel का मैक्रो लेंस और 2 मेगापिक्सल का black and white portrait sensor दिया गया है। वहीं सेल्फी और वीडियो कॉलिंग के लिए इसमें 32 मेगापिक्सल का फ्रंट सेंसर दिया गया है।
Realme X7 Pro के रियर में चार कैमरे का सेटअप दिया गया है। इसके रियर में 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर, 8 मेगापिक्सल का ultra wide angle lens, 2 megapixel का मैक्रो लेंस और 2 मेगापिक्सल का black and white portrait sensor दिया गया है। वहीं सेल्फी और वीडियो कॉलिंग के लिए इसमें 32 मेगापिक्सल का फ्रंट सेंसर दिया गया है। बैटरी के बारे में अगर हम बात करें तो Realme X7 में 4300 मिलियम पावर की बैटरी दी गई है, जो 65 वॉट फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करती है। और Realme X7 Pro में 4500 मिलियम पावर की बैटरी दी गई है, जो 65 वॉट फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करती है। तो दोस्तों, ये थी पूरी जानकारी इन दोनों स्मार्टफोन्स के बारे में। अगर आपको इनके फीचर्स पसंद आए हैं तो प्लीज मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें।